हे गाइस, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग अच्छे ही होंगे। और आप लोग के साथ मैं आज शेयर करूँगी Jharkhand की स्पेशली चिकन करी। तो आप लोग वीडियो को कंटिन्यू देखिए और इंजॉय कीजिए इस रेसिपी को। अगर आप लोग इस तरीक़ा से चिकन बनाएँगे तो सच बता रही हूँ, उंगली चाट चाट के खाएँगे। तो फर्स्ट मैं चिकन को क्लीन करके रख ली थी और इसमें मैं दही ऐड करूँगी। मैं मार्केट से मंगाई थी, हमारे घर में तो नहीं होती है। तो मैंने दही ऐड किया, एक स्पून हल्दी ऐड किया और इसको ना मसल मसल के पूरा मिक्स कर दिया, अच्छा से अच्छे से मिक्स कर दिया पूरा मसल मसल के, आप लोग देख सकते हो। और इसको मैं थोड़ा टाइम के लिए ऐसे ही रख दूँगी मिक्स करके ढक के। और फाइनली हो गई है ट्वेंटी मिनट्स और मैं अभी यहाँ पे चिकन रेडी करूँगी। उसके लिए ढेर सारा खड़ा मसाला डाली हूँ, आप लोग देख सकते हो यहाँ पे क्या क्या डाली हूँ। और उसके बाद दे दूँगी ग्रीन चिल्ली। ग्रीन चिल्ली डालने के बाद दे दूँगी ऑनियन। आपका चिकन का क्वांटिटी के हिसाब से आप ऑनियन डाल सकते हो। और हाँ, चिकन डालने के बाद आप तुरंत नमक डालिए ताकि चिकन अच्छा से फ्राई हो सके। और ये दो लहसुन डाली हूँ मैं, अगर ये लहसुन नहीं डालेंगे तो चिकन का मज़ा ही कहाँ है। तो मैंने लहसुन भी डाल दिया हूँ बहुत ही अच्छा तरीक़ा से। और इसको थोड़ा टाइम भून लेना है। और अभी मैं नमक डाल रही हूँ और फिर से भून लेना है, अच्छे से भून लेना है ऑनियन को। बाद पे अदरक लहसुन पेस्ट डालना है। फिर इनको भी थोड़ा टाइम ऐसे ही भून लेना है, क्योंकि अगर हम नहीं भूनेंगे तो इसका कच्चापन रह जाएगा। इसका कच्चापन को दूर करने के लिए फिर से हम इसको भी भून लेंगे थोड़ा टाइम के लिए। और फाइनली मेरा ऑनियन अच्छा से भून चुकी है। तो अभी मैं चिकन डालूँगी इसमें, जो कि दही में मैं मिक्स करके रखी थी। तो अभी मैंने इसको डाल दिया। तो आप लोग वीडियो पे कंटिन्यू रहिए और बहुत ही यूनिक रेसिपी बनने जा रही है फ्रेंड, और बहुत ही टेस्टी। तो मैं इसको थोड़ा टाइम के लिए फिर ढक दूँगी, पूरा ऑब्जॉर्ब कर लेगी मसाला जो कि मैं पहले डाली थी वो। और यहाँ पे मैं अदरक, मिर्ची और धनिया पाउडर, गरम मसाला ली हूँ। फिर इसको मैं डाल देती हूँ थोड़ा देर के बाद। फिर से मैं इसको मिला दूँगी, अच्छा से मिला दूँगी। कम से कम तीन मिनट चार मिनट अच्छा से मिक्स करने के बाद फिर इसको हम लोग ढक के पकाएँगे। दस मिनट ढक के पकाएँगे। उसके बाद हम लोग इस पे पानी डालेंगे थोड़ा सा, आपको जितना हो सके। और मैं यहाँ पे आलू मिक्स की हूँ, इसलिए आप लोग को चाहिए तो आप लोग आलू मिक्स कर सकते हो, नहीं तो स्किप कीजिए। आलू मिक्स की हूँ। तो फाइनली आप लोग देख सकते हो आलू मिक्स करने के बाद टेन मिनट के बाद मेरी चिकन पूरे तरीक़ा से रेडी हो चुकी है। और अभी खाने के लिए सर्व करना है चिकन करी तो थोड़ा सा इस पर धनिया डाल के हम लोग सजा देते हैं। और कितना यमी लग रही है, कितना टेस्टी लग रही है। तो thank you so much friend, bye bye, love you all.